राधे राधे एवरीवन, आप देख रहे हैं Serial siyapaa, जहाँ पे हम देते हैं आपको आप ही के फेवरेट शोज़ की इंटरेस्टिंग अपडेट। आज रात के टीवी सीरियल radha krishna के एपिसोड में दिखाया जाएगा कि निषाद की जिस तरीके से बलराम दाऊ पिटाई कर रहे होते हैं, उसे देखकर सभी लोग उनसे यही प्रश्न पूछना शुरू कर देते हैं कि आखिर इसका कसूर क्या है, इसने किया क्या है जो आप इसके साथ ऐसा व्यवहार कर रहे हैं। तभी बलराम दाऊ कहते हैं कि ये शाल्व और Shukracharya और इस पाखंडी Romharshan के साथ में मिला हुआ है और ये सारी जानकारी मुझे इसी ने दी है। इस तरह की बातें सुनकर किसी को यकीन नहीं होता और सब निषाद की ओर देखते हैं और पूछते हैं कि क्या ये सत्य है, क्या बलराम दाऊ सत्य कह रहे हैं। निषाद चुप रहता है, जिसकी वजह से उसकी सब बातों पर मोहर लग जाती है कि हाँ, ये सब कुछ सत्य है। तभी वहाँ पर रेवती आती हैं और कहती हैं कि मुझे पहले गर्व था तुम्हारी माता होने पर, लेकिन अब एक द्वारिका द्रोही के माता होने का सब कुछ मुझे सुनना होगा। ये तुमने उचित नहीं किया पुत्र, मेरे मान का, मेरे परवरिश का तुमने ज़रा सा भी मान नहीं रखा। यहाँ पर दिखाया जाएगा कि वो काफ़ी ज़्यादा क्षमा प्रार्थी होगा, सबसे हाथ जोड़ करके क्षमा मांगेगा, लेकिन बलराम दाऊ ये कहते हुए नजर आएंगे कि अब कान्हा चाहे जो हो जाए, मैं इस ढोंगी कपटी Romharshan का वध ज़रूर करूंगा और इसे यहाँ पर एक क्षण भी नहीं रहने दूंगा, जिसने मेरे परिवार के खिलाफ मुझे भड़काया, मेरे कान्हा के खिलाफ मुझे भड़काया और द्वारिका में फूट डालने की कोशिश की, इसलिए ये मेरी सजा का प्रार्थी है और मैं इसका वध अवश्य करूंगा। जैसे ही वो उसे मारने जा ही रहे होते हैं, Romharshan अपने मंत्र उच्चारणों में और ज़्यादा तेज़ी से लग जाता है और वो समझ जाता है कि अब उसकी खैर नहीं। वो अंदर ही अंदर Shukracharya से मदद की गुहार लगाता है, जिसे सुनकर Shukracharya कहते हैं कि अब तुम मुझसे पश्चाताप मांग कर के मदद की गुहार लगा रहे हो, मैंने तुमसे इतने समय से संपर्क करने की कोशिश की, लेकिन तब तुम अपना ज्ञान दिखाने में काफ़ी ज़्यादा व्यस्त थे। अब तुम्हें समझ आया कि मैं तुमसे क्या कहना चाह रहा था। Romharshan बार बार Shukracharya से मदद की अपील करता है, जिसके बाद में Shukracharya कहते हैं कि देखो, तुम्हें वेदों का तो ज्ञान है ही और तुम काफ़ी ज़्यादा समझदार भी हो, इसलिए मैं बस ये कहना चाहूँगा कि ये यज्ञ कब तक चलेगा ये सिर्फ तुम्हारे हाथ में है। किसी ऐसे मंत्र का उच्चारण करो जो अनंत तक चले और जिसका अंत तुम्हारे हाथ में हो। और ये सुनकर के Romharshan समझ जाता है कि उसे आगे क्या करना है और वो ज़ोर ज़ोर से हंसने लगता है। उसकी कपटी हंसी देखकर बलराम दाऊ को और भी ज़्यादा क्रोध आता है। वो कहते हैं कि अब इसे मुझसे कोई नहीं बचा सकता कान्हा। यहाँ पर श्री कृष्ण Romharshan के बारे में बात करते हुए बलराम दाऊ से कहते हैं कि दाऊ, एक ब्रह्म हत्या का पाप आप लेंगे और पाप करके आप नर्क में जाएंगे, और अगर आप नर्क में जाएंगे तो कृष्ण को भी अपने बलराम के साथ आना होगा, और अगर कृष्ण आएगा तो फिर राधा को भी साथ में नर्क में आना होगा। अब आप जो भी करेंगे सोच समझ के करिएगा, क्योंकि आपके इस एक कार्य से हम सब जुड़े हुए हैं। बलराम दाऊ कृष्ण की बात नहीं सुनते और गुस्से में जहाँ पर Romharshan यज्ञ कर रहा होता है वहाँ पर पहुँच जाते हैं और वो गुस्से में इतनी ज़ोर से प्रहार करते हैं कि सभी की सांसें रुक जाती हैं। लेकिन वहाँ देखने के लिए मिलता है कि Romharshan जो यज्ञ कर रहा होता है वहाँ पर जो हवन सामग्री होती है उसमें नारियल होता है, जिसका संकल्प लेकर के वो महादेव को प्रसन्न करने का प्रयास कर रहा होता है और बलराम दाऊ आकर के उस नारियल को खंडित कर देते हैं। उधर शाल्व होगा कि जो Shukracharya से ये पूछता हुआ नजर आएगा कि Shukracharya, अब क्या हमारी योजना असफल हो जाएगी, क्या हमारी ये योजना अधूरी रह जाएगी, क्योंकि ये यज्ञ तो कभी संपन्न होने ही नहीं वाला, क्योंकि Romharshan तो इसे समाप्त ही नहीं करेगा, तब ऐसे में कृष्ण के अंत का क्या होगा। यहाँ पर Shukracharya कहते हैं कि पहली बात तो जो यज्ञ यहाँ पर शुरू किया है Romharshan ने, वो श्री महादेव का किया है और महादेव को प्रसन्न करना इतना आसान काम नहीं है। यहाँ कैलाश में माता पार्वती महादेव से पूछती हुई नजर आएंगी कि ये क्या, ये तो आपकी तपस्या में लग गया, अगर इसने आपको प्रसन्न करके कोई वर मांग लिया तो आप क्या करेंगे। यहाँ पर महादेव कहते हैं कि मजबूरन मुझे उसे उसका मनचाहा वर देना होगा, क्योंकि अगर इसने यह यज्ञ अनंत तक चलाया तो भी, और अगर नहीं भी चलाया तो मुझे प्रकट होकर के इसका अंत करना होगा यज्ञ का, इसीलिए मुझे जो नियति चाहती है वो करना ही होगा। ये सुनकर के गौरी काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाती हैं और उधर श्री कृष्ण बलराम दाऊ से कहते हुए नजर आएंगे कि आप अब इस पर वार नहीं कर सकते, क्योंकि इसने यज्ञ शुरू कर दिया है और यज्ञ करते ब्राह्मण पर वार करना बहुत बड़ा पाप होता है, क्या आप इस पाप का भागी बनना चाहते हैं? बलराम दाऊ कहते हैं कि नहीं कान्हा, जिस कार्य में मेरे साथ radha krishna जुड़े हों उसमें मैं कुछ ऐसा कार्य कैसे कर सकता हूं जिससे उन्हें आहत पहुंचे, इसीलिए मैं इसका वध अभी नहीं करूंगा। वो Romharshan के पास जाते हैं और कहते हैं कि मैं जानता हूँ कपटी तू सबको सुन सकता है, तो सुन, मैं भी देखता हूँ कि तू ये यज्ञ कब तक चलाएगा, लेकिन जिस दिन तेरा ये यज्ञ संपन्न होगा उस दिन तू मेरे प्रहार का अंतिम वार देखेगा और जब तेरे ये यज्ञ के अंतिम आहुति देगा तू, तब मैं तुझे बताऊंगा कि मेरे साथ कपट करने का परिणाम क्या होता है। Romharshan सबको सुनता है लेकिन कुछ कह नहीं पाता, क्योंकि वो तो यज्ञ में विलीन होता है। इधर दिखाया जाएगा कि Shukracharya काफ़ी ज़्यादा परेशान नज़र आते हैं कि अब Romharshan जब तक ये यज्ञ पूरा नहीं करेगा उसका जो कार्य है वो संपन्न नहीं हो पाएगा। तभी द्वारका में दिखाया जाता है कि गर्म राख की वर्षा होने लगती है, जिसे देखकर सभी लोग इधर से उधर भागने लगते हैं। यहाँ पर बलराम दाऊ का सेवक आता है और श्री कृष्ण को जानकारी देता है और कहता है कि प्रभु, पूरे द्वारका में गर्म राख की वर्षा हो रही है, आखिर हम ये क्या करें? तभी कृष्ण कहते हैं ये सब कुछ Romharshan के इस कार्य की वजह से हो रहा है जो द्वारका को उसके पतन की ओर ले जाएगा। अब ऐसे में देखना होगा काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग कि जब श्री कृष्ण और बलराम दाऊ के आगे सब कुछ साफ-साफ आ गया है, तब ऐसे में कैसे वो रोकेंगे द्वारका के अंत को, ये सबको देखना होगा काफ़ी ज़्यादा दिलचस्प। वेल, ऐसे ही मज़ेदार अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें।